Welcome back students. Students, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टडी करने जा रहे हैं। हमारी डिस्कशन का टॉपिक है हीमोफीलिया। स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे बिल्कुल नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करते हैं इस इंपॉर्टेंट टॉपिक को। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, नीट के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें हीमोफीलिया के बारे में हम डिस्कस करेंगे, इसका पैटर्न ऑफ इनहेरिटेंस हम डिस्कस करेंगे, ये सब चीजें हम इसमें स्टडी करेंगे। सबसे पहली चीज, इस डिजीज को हीमोफीलिया के अलावा bleeed's disease भी कहा जाता है, Royal disease भी कहा जाता है। स्टूडेंट्स, bleeed's disease इसको क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें पेशेंट का ब्लड क्लॉट नहीं होता है। अगर किसी इंसान को कट लग जाए, अगर हीमोफिलिक पर्सन है, अगर उसको कट लग जाएगा, उसका ब्लड बहता ही जाएगा तब तक जब तक ना उसकी डेथ हो जाए। तो इसलिए इसको bleeed's disease कहा जाता है। इसको Royal disease भी कहा जाता है क्योंकि ये ब्रिटिश के अंदर रॉयल फैमिली में सबसे पहले देखी गई थी। जो क्वीन विक्टोरिया की डिसेंट्स उनमें मोस्टली ये देखने को मिली, इसलिए इसको हम Royal disease भी कहते हैं। उसके अलावा सबसे पहले किसमें इस डिजीज को देखा गया? It was John Otto in 1803, जिसमें ये वाली डिजीज पाई गई। और आप एक और बात यह है कि ये sex linked disease है और सेक्स लिंक में भी ये एक्स क्रोमोसोमल लिंक्ड डिजीज है। स्टूडेंट्स, इस पॉइंट को अच्छे से अंडरस्टैंड कीजिए, ये एक्स क्रोमोसोमल लिंक्ड डिजीज है, एक्स क्रोमोसोम लिंक्ड डिजीज, यानी इसका जो जीन है वो रिसेसिव एलील है और उसको डिनोट किया जाता है स्मॉल एच से। और ये रिसेसिव जीन जो है ये किसके ऊपर मौजूद होगा? ये एक्स क्रोमोसोम के ऊपर मौजूद है, इसीलिए इसको हम एक्स लिंक्ड recessve disease कहा जाए है। रिसेसिव ये डोमिनेंट नहीं है बल्कि ये रिसेसिव एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है। तो इस, इसको स्टडी करने से पहले हमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें इसमें अंडरस्टैंड करनी है। इसमें हमें नॉर्मल मेल को समझना है, हीमोफिलिक मेल को समझना है और normal female, haemophilic female, carrier female को अंडरस्टैंड करना होगा। एक और बात याद रहे, इस डिजीज में मोस्टली जो मेल हैं वो इफेक्टेड हैं, यानी more chance of this disease are in the male, यानी मेल इसके ज्यादा इसके असर में आ सकते हैं क्योंकि मेल के पास एक ही एक्स क्रोमोसोम है। तो देखिए मेल कैसा हो सकता है, नॉर्मल मेल तो सिंपल एक्स और वाई होगा, इस पे कोई रिसेसिव एलील मौजूद नहीं है, यानी हीमोफिलिक एलील मौजूद नहीं है। जो हीमोफिलिक मेल होगा उसमें एक्स और वाई तो क्रोमोसोम है, लेकिन एक्स के ऊपर हीमोफीलिया का जीन है और ये रिसेसिव जीन है। अब नॉर्मल फीमेल आपको पता ही है, नॉर्मल फीमेल एक्स और एक्स, लेकिन कैरियर फीमेल कैसे बनी? जब एक एक्स क्रोमोसोम पे हीमोफीलिया का जीन मौजूद हो, दोनों पे नहीं एक पे मौजूद हो। जब फीमेल में दोनों के ऊपर हीमोफिलिक जीन मौजूद है तो उस वक्त फीमेल हीमोफिलिक फीमेल कहलाती है। अदरवाइज अगर एक ही मौजूद है उस वक्त उसमें तो वो जीन मौजूद है लेकिन उसके सिम्टम्स उसमें नहीं है, उसमें वो डिजीज नहीं है, उसके डिसेंट्स में वो डिजीज पहुंच सकती है इनहेरिटेंस की वजह से, और यंग वंस जो हैं वो इसकी जद में आ सकते हैं। आइए हम इसका पैटर्न ऑफ इनहेरिटेंस देखेंगे, किस तरह से ये gene one generation to next generation और next generation to next transfer होता है, उसको हम क्लियरली अंडरस्टैंड करते हैं। तो हम क्या करेंगे, हम मेल एंड फीमेल को लेते हैं। हमारे पास पेरेंट्स फीमेल और मेल होगा। फीमेल जो है इसका जीनोटाइप हमारे पास नॉर्मल फीमेल हम लेंगे जिसमें एक्स एंड एक्स कोई हीमोफिलिक जीन नहीं है, और मेल में क्या है एक्स और वाई, लेकिन इसके ऊपर हीमोफीलिया का जीन स्मॉल एच से हमने मेंशन किया है। जब इसके गैमीट्स बनेंगे, हम इसको प्रीवियस वीडियोस में अंडरस्टैंड कर चुके हैं, यहां से फीमेल जो है एक्स और एक्स, लेकिन मेल क्या बनाएगा एक्स और वाई। ये जो एक्स है मेल का, इसके साथ हीमोफीलिया वाला जीन कंटिन्यूअसली इसके साथ ही चल रहा है। इसको मैं दूसरे कलर से मेंशन करूंगा ताकि हमें दूर से ही पता चल जाए कि ये हीमोफीलिया का जीन चल रहा है जनरेशन टू जनरेशन। आइए इसको क्रॉस करते हैं, ये वाला एक्स और ये वाला X, this X with this X, आप क्या बना रहे हैं यहां पर, ये तो गर्ल बन गई, लेकिन इसमें एक हीमोफीलिया का जीन यहां से इसमें से आ गया है। ये फीमेल तो बनी, बट इसको हम कैरियर कहते हैं। इसको क्या कहेंगे, कैरियर फीमेल, क्योंकि ये वाली कंडीशन यहां पे आ गई है। तो अब हम इस एक्स को क्रॉस करते हैं इस वाई के साथ, एक्स और वाई, ये बॉय बन गया, ये नॉर्मल मेल हो गया, इसमें कोई हीमोफीलिया का जीन नहीं आया। दिस एक्स एंड वाई, अभी ये वाला जो बॉय है ये भी नॉर्मल बन गया, नॉर्मल मेल बन गया। लेकिन ये वाला एक्स और ये वाला एक्स जो है, ये एक्स और ये एक्स, ये एक्स तो नॉर्मल आया, लेकिन यहां से ये वाला जीन यहां तक पहुंच गया तो फीमेल जो है अगेन कैरियर बनी, it is female carrier female.
एक चीज आप देख रहे हैं, जीन जो था ये हीमोफिलिक जीन मेल में था, लेकिन इसकी जनरेशन में आप देखिए, इसकी जनरेशन में मेल से ये जीन स्किप हो गया। नेक्स्ट जितने भी मेल बने, ये भी नॉर्मल मेल बना, ये भी नॉर्मल मेल बना, कोई यहां पर ये जीन नहीं आया। लेकिन हुआ क्या, ये जीन कहां चले गया, ये जीन इनकी गर्ल्स में चले गया, यानी मेल से चले गया फीमेल में। अब हम नेक्स्ट जनरेशन देखते हैं, नेक्स्ट जनरेशन में क्या होगा। लेट हम क्या करते हैं, कैरियर फीमेल को क्रॉस करते हैं नॉर्मल मेल के साथ। उस वक्त हम देखेंगे, उस वक्त स्टूडेंट्स क्या होगा, ये जो हीमोफिलिक जीन होगा ये फीमेल से मेल तक पहुंच जाएगा। उसको criss cross pattern of inheritance कहते हैं। देखिए हम क्या करेंगे, कैरियर को ले लेंगे, हम कैरियर फीमेल को ले लेते हैं। कैरियर फीमेल क्या है हमारे पास, इसका जीनोटाइप क्या है, एक्स और एक्स, लेकिन ये जो एक एक्स है इसके ऊपर हीमोफीलिया का जीन मौजूद है। वहां से हम लेते हैं normal male, normal male, normal male का जीनोटाइप एक्स और वाई है। आप देखिए नेक्स्ट जनरेशन में क्या होगा, यहां एक्स और एक्स, लेकिन ये जो एक एक्स है इसके ऊपर हीमोफीलिया का जीन मौजूद है। यहां पे क्या होगा, यहां नॉर्मल बन रहा है एक्स और वाई। आइए क्रॉस करते हैं इसको। अब ये वाला एक्स इस वाले एक्स के साथ क्रॉस करते हैं, ये बनेगा एक्स और एक्स, ये बनी फीमेल लेकिन नॉर्मल फीमेल। ठीक, आप देखिए ये वाला एक्स इसको क्रॉस करते हैं इस वाले वाई के साथ, एक्स और वाई, ये बना बॉय, नॉर्मल मेल भी कह सकते हैं, नॉर्मल बॉय भी कह सकते हैं, नॉर्मल मेल। आप देखिए क्या करेंगे, ये वाला एक्स इस वाले एक्स के साथ, एक्स एंड एक्स, लेकिन एक एक्स के ऊपर हीमोफीलिया का जीन मौजूद है। और आगे देखते हैं ये वाला एक्स इस वाई के साथ करते हैं, एक्स और वाई, लेकिन एक्स के ऊपर कौन सा जीन है, हीमोफीलिया का जीन। अब देखिए ये फीमेल बनी, फीमेल बट कैरियर, लेकिन ये वाला मेल जो बना ये क्या बना, हेमो, हेमोफिलिक, हेमोफिलिक मेल। इस तरह से डॉटर कैरियर बनी और मेल बना हीमोफिलिक मेल। इस तरह से आप देखते हैं पहले जीन कहां था, मेल में, चले गया फीमेल में, फीमेल से ये जीन कहां पहुंच गया, अगेन मेल में। इस तरह के इनहेरिटेंस के पैटर्न को criss cross pattern of inheritance कहते हैं। स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अगर कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, हम उसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो प्रिपेयर करेंगे। Stay tuned.